सिक्षा काधिकार अध्मियम 2009 के तहट प्रतेक विद्याले में बांडरी वाल होना चाहिए परन्तु बड़े अपसोस की बात है कि जौनपूर जिले के रामडगर बलाक के रायपूर पुरमादमिक विद्याले में बांड़री वालना होने से अलका सहीद 105 बच्चों को हरी दिक्कतों का सामना करना पढ़ रहा है पादिक रापके इस्कूल में क्या समस्या है सबसे बड़ी समस्या है कि राउंड में पना है तो बांडरी नहीं बना है, तो क्या दिक्कत होती है? हम लोग खेलते हैं, तो बॉल चला जाता है, सड़क पर जिसे इस्टिडेंट भी हो जाता है और गारी मोटर का आवाज भी आता है, जिससे हम लोग पढ़ नहीं पाते हैं हमारे बिद्याले में तो अनेक समस्चा है, जैसे हर्दिवारी का नहोना, सेपरेड साउचाले का नहोना और बगल में एक चक्की चलती है, उसकी आवाज से धन प्रदूशन को जोता है हमने कई बार जो है, खंड सी शाथी केरी रामने लोग पाउग भी कराया लेकिन उलोग इसके बिसे में कोई कारवा ही नहीं है, साणक पर आना जाना रहता है, सोगुली होता है, पक्षाएं सलती रहती है, वाज़ें जी होता है और एक्सिडेंट होने के सम्भानों रहती है यहाँ सब सब बढ़ी समस्या बांटिवाल की है बांटिवाल की हिलना रहने के होजा से यहाँ नेखिड की दर्माजया तूट जाते हैं और नर्द में बहुत ज़्यादा खरावी आ जारी है, बच्चे पेड बहुत है, लगाते हैं उखड जाते हैं चुट्टी होती है, बढ़ी समस्या देखना पड़ता है कि बच्चे तेजी से न भागें, हमें सब उन्हें चलता की तब बस खास चूट है, बस सोगरा चलती रहती है मैं और मेरा समदाय चाहता है कि इस विद्याला का बॉंडरी वाल जल्द से जल्द बनवाया जाए, ताकि इन बच्चों की समस्या दूर हो सके मैं इस वीडियो को देखने वाले सभी दर्शकों से अपील करती हूँ कि राम नगर बलाग के बियस्से जिनका मुबाइल नमबर 945004392 है, इस परकाल करके दबाव बनाएं ताकि इनकी समस्या दूर हो सके मैं बविता मौर्या जौन पूर उत्तर प्रदेश से इंडिया नहट के लिए